ਹੋਰ ਧਿਆਨ ਸਿਆਂ ਕੀ ਹਾਲ ਏ?
ਓਏ ਅਸੀਂ ਵੀ ਕਦੀ ਠੀਕ ਹੋਏ ਆ। ਉਹ ਪਰ ਅਲੀ ਭਾਈ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ? ਓਏ ਮੈਨੂੰ ਯਕੀਨ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ। ਉਹ ਮੈਂ ਜ਼ਰਾ ਹੋਸ਼ ਚ ਆਇਆ। ਤੁਸੀਂ ਅੰਦਰ ਚੱਲੋ ਤੇ ਮੈਂ ਬਾਪੂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਆਨਾ। ਉਹ ਬੰਤੋ, ਉਹ ਹਲਵਾਈ ਦਾ ਸਮਾਨ ਲਾਇਆ, ਆਪਾਂ ਚੱਲੇ ਆ।
आज का एक मुद्दा बड़ा ही सेंसिटिव मुद्दा है। ये मुद्दा है बॉलीवुड या जितनी भी फिल्मों में पंजाबियों के या सरदारों के किरदार होते हैं। ऐसे में इन किरदारों में पंजाबियों और सरदारों को एक मजाक का पात्र बनाकर दिखाया जाता है। ऐसी ही एक फिल्म थी, शायद वो काफ़ी पुरानी फिल्म है, लेकिन उस फिल्म का एक सीन है। उस फिल्म के अंदर एक सरदार बंदे को दूसरा व्यक्ति मिलने आता है। अब अमृतधारी जो सिख होता है वो पहले अपने पाँच सात चाटे मारता है। इस प्रकार की जो जलीलता उस फिल्म के अंदर दिखाई गई है कि अमृतधारी बंदा है, उसने दस्तार सजाई है और उसको कुछ भी पता नहीं चल रहा कि सामने उसको कौन मिलने आया है। इस प्रकार के जो जलील काम है फिल्मों में आज भी होते हैं। इसी प्रकार से अक्सर हम देखते हैं कि अक्षय कुमार की फिल्मों में पंजाबियों को, सरदारों को हमेशा ही मजाक का पात्र बनाकर दिखाया गया था। वहीं पर हमने उनका विरोध भी किया था। Kesri film के अंदर भी उन्होंने कहीं ना कहीं सरदारों का मजाक जरूर उड़ाया था, क्योंकि भरी सभा में कहीं पर दुश्मन आ रहे हो तो वहां पर कभी कोई सरदार उठ के उनकी तरफ मुंह करके मूत करने वाली ऐसी घटिया हरकत नहीं करता है, जिस प्रकार से उन्होंने Kesri film के अंदर दिखाया था। ऐसी और बहुत सारी छोटी-छोटी बातें हैं, अगर हम इनको जोड़ें तो ये बहुत बड़ी बातें बन जाती हैं। और ऐसे में हमारी एसजीपीसी या जो गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी है या श्री अकाल तख्त साहिब जी के जथेदार हैं, इनकी तरफ से आज तक इनके ऊपर कोई भी टिप्पणी नहीं आई है। असल में हमारे जथेदार साहिब जी को चाहिए कि इन चीज़ों के ऊपर एक सख्त स्टैंड ले। जो भी फिल्मों के अंदर पंजाबियों का मजाक उड़ाता है, पंजाबी करेक्टर का या सरदार बंदे का, सरदार रूपरेखा का कोई मजाक उड़ाता है करेक्टर के जरिए, ये नहीं कि किसी के साथ वो हंस खेल रहे हैं, वो एक बात अलग है, लेकिन जब आप एक फिल्म के द्वारा पर्दे के ऊपर एक सरदार Amritdhari Sikh को प्रेजेंट करते हैं या किसी पंजाबी को प्रेजेंट करते हैं, तो इसका ये मतलब नहीं कि वो सिर्फ शराब पीने वाला होगा, वो बड़े-बड़े मुर्गे खाने वाला होगा या वो बिना बात के ऊपर हंसने वाला होगा। Sikh एक बहुत ही बड़ा वर्ड है। Sikh एक Sikh शब्द की परिभाषा बहुत बड़ी है। Sikh हमेशा सुख और दुख में काम आता है। ये नहीं कि Sikh को आप देखते हैं कि कहीं पर बैठा वो भीख मांग रहा है, नहीं, Sikh हमेशा दूसरों की मदद के लिए आगे आता है। तो इस प्रकार से जो फिल्मों के अंदर ये जो गलत सीन डाले जाते हैं, जहां पर सरदारों को, सिखों को बिना मतलब के उनको जलील किया जाता है, तरह-तरह की कॉमेडी ट्रिक्स दिखाने के लिए, अपनी फिल्म को हिट कराने के लिए, फिल्म वालों को भी ये चीज़ बंद करनी चाहिए। और इसके ऊपर श्री अकाल तख्त साहिब जी का भी एक स्टैंड साफ होना चाहिए कि फिल्म के अंदर यदि किसी सरदार Sikh character को आप यूज करते हैं तो उसमें आप इस तरह की हरकतें नहीं करवाएंगे।
आप वहां पे sikh character को इस तरह से रिप्रेजेंट नहीं करेंगे कि उसको देख के सामने वाला ये सोचे कि नहीं ये तो सिर्फ पागल है या बेवकूफ़ है, ये हंसते रहते हैं। नहीं, ऐसा हमारा करेक्टर नहीं है। हमारा करेक्टर बहुत शांत है। जब दुश्मन आता है तो हम उसके परखच्चे भी उड़ा देते हैं और ऐसे में अगर कोई प्यार से आता है तो उसके स्वागत के लिए हम अपनी आंखें भी बिछा देते हैं। वाहेगुरु जी का khalsa, वाहेगुरु जी की फतेह।
चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे कर लें और video को लाइक करने के बाद कमेंट करने के बाद व्हाट्सएप में शेयर जरूर करना।